Hi friends, welcome back to my channel sizzling plate with fakhri. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ये मज़ेदार सी रेसिपी, हमारे ये मटन क्रिस्पी कबाब, जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी है। देखिए, देखने में आपको लग रहा होगा कितने मज़ेदार दिख रही है और ये बहुत जल्दी बनते हैं, फटाफट बनते हैं, आसानी से बनते हैं, बहुत ही यम्मी होते हैं। हम चिकन क्रिस्पी तो बहुत बार हमने खाई है, सबकी फेवरेट होती है, इंक्लूडिंग मी। तो मैंने आज सोचा कुछ नया बनाया जाए, तो मैंने आपके लिए बनाई ये रेसिपी मटन क्रिस्पी कबाब। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, कलर देखिए कितना अच्छा आया है इसका, एकदम जूसी और क्रिस्पी दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू भी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी आ रही है। और खाने में तो इतने अच्छे, इतने टेस्टी ना फ्रेंड्स, अगर आप एक बार बना के खा लेंगे ना तो आप क्रिस्पी चिकन खाना भूल जाएंगे। ये हमारा जो ये मटन क्रिस्पी कबाब है ना, इतना टेस्टी है, इसकी तो मैं आपको गारंटी देती हूँ, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा है। ये देखिए कितना जूसी दिख रहा है, मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट, ऊपर से एकदम क्रिस्पी। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितने मज़ेदार दिख रहे हैं, एकदम क्रिस्पी और जूसी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये फ्रेंड्स, और सबको बहुत ज़्यादा पसंद भी आते हैं। तो चलिए मैं आपको फटाफट बता देती हूँ कि अमेजिंग सी रेसिपी कैसे बनानी है, इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो चलिए फटाफट बता देती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे कीमा ले लिया है, एक किलो मैंने कीमा लिया है, मशीन का है, एकदम बारीक पिसा हुआ, और हमें एकदम बारीक कीमा लेना है, जितना बारीक होगा उतना अच्छा है। अब इसमें हम ये ऐड करेंगे हरा धनिया यानी कि कोतमीर और ये दो बड़े प्याज। तो पहले तो ये हरा धनिया ऐड कर देंगे, फिर हमारे ये प्याज को डाल देंगे और एकदम बारीक काटना है प्याज को। प्याज जितना बारीक कटा हुआ होगा उतना अच्छा होगा। अगर मोटा मोटा कटा हुआ होगा ना फ्रेंड्स, तो वो क्या होता है, कबाब जो है वो टूटने लगते हैं। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट दो चम्मच डालेंगे, एक चम्मच हमने डाल दिया है, ये दूसरा चम्मच हो गया। अब इसमें ऐड करेंगे हल्दी एक चम्मच, और अब इसमें धनिया पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच गरम मसाला, पिसा हुआ गरम मसाले का पाउडर। इसमें हम हरी मिर्ची का पेस्ट डालेंगे दो चम्मच। अगर आप चाहें तो हरी मिर्ची काट के भी डाल सकते हैं बारीक बारीक, लेकिन मैंने हरी मिर्ची का पेस्ट डाली हूँ। अब हम इसमें ये ऐड करेंगे बेसन। टोटल मैं पाँच चम्मच बेसन डालूंगी क्योंकि जो कीमा है वो ज़्यादा है, एक किलो कीमा है। अगर आप आधा किलो लेते हैं, थोड़ा लेते हैं, तो अपने हिसाब से आप थोड़ा कम बेसन डाल सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से हाथ की मदद से, ये जितना अच्छे से मिक्स होगा और जितना बारीक बारीक प्याज कटा हुआ होगा उतना ये अच्छा बैटर बनेगा। ये देखिए इस तरीके से। ज़्यादा मोटा मोटा कीमा होगा या मोटा प्याज होगा तो हमारे जो कबाब हैं वो फट जाएंगे, टूटने लगेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब ये हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल हमारा जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम कबाब बना के उसमें डालेंगे।
और हमको बहुत थोड़ा सा कीमा लेना है छोटे छोटे कबाब बनाने हैं, ज़्यादा बड़े बड़े कबाब नहीं बनाने। हाथ में बस थोड़ा सा लेके और ऐसे हाथ से हल्का सा ऐसे कर लेना है, ये देखिए। इसको हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे, ये देखिए। इस साइज़ के आपको कबाब बनाने हैं एकदम छोटे छोटे से, ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए अंदर और बाहर से भी। और ये ये देखिए हम डीप फ्राई करेंगे, कम तेल में नहीं करेंगे, क्योंकि जो कबाब है वो हमेशा डीप फ्राई होते हैं। तो आप सोचेंगे कि हम थोड़े से तेल में फ्राई कर लें तो ऐसा नहीं होगा, वो कच्चे रह जाएँगे। तो देखिए इस तरीके से हमको सारे कबाब को फ्राई कर लेना है। ये मैंने डाल दिए हैं, एक से दो मिनट लगेगा और ये अच्छे से ब्राउन हो जाएँगे। जब इसका कलर चेंज हो जाए तो हम इसको निकाल लेंगे। और हमें गैस हो या इंडक्शन हो, मीडियम पे रखना है, ज़्यादा फुल नहीं करना है, वरना जल जाएँगे और अंदर तक पक नहीं पाएँगे। थोड़ा हम इसको चलाते रहेंगे इस तरीके से। ये देखिए हमारे कबाब जो हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है, एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं हमारे कबाब। इसको हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम सारे कबाब को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, कलर इनका बहुत अच्छा आया, एकदम रेडी है ये। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे जो सारे कबाब हैं वो अच्छे से पक चुके हैं, हमारे फ्राई हो चुके हैं, कितने अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं। देखिए दबाने से भी टूट नहीं रहे, इतने क्रिस्पी हैं। मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए अंदर से एकदम सॉफ्ट है और बाहर से एकदम क्रिस्पी है। तो हमको इसी तरीके के कबाब चाहिए। अब हम इसको साइड में रख देंगे। और ये हमारे वेजिटेबल्स, एक प्याज लिया है मैंने बारीक कटा हुआ, शिमला मिर्च है, पत्ता गोभी है, एक छोटी पत्ता गोभी थी जिसमें से मैंने आधी ली है। तो अब हम अपना फ्राई पैन रेडी कर लेते हैं। ये देखिए मैंने पैन रख दिया है, इसमें मैं तेल डाल रही हूँ, ये वाला एक चम्मच। ज़्यादा तेल हमें नहीं लेना है क्योंकि अगर ज़्यादा तेल लेंगे तो बहुत ऑयली हो जाएगा, तो इतना तेल काफ़ी है। अब हम इसमें डालेंगे ये प्याज जो हमने बारीक बारीक काटा था। तीनों चीज़ों को हमें साथ में डाल देना है, शिमला मिर्च और हमारी पत्ता गोभी। ज़्यादा इसको गलाना नहीं है, हल्का बस हिला लेना है हल्के हाथ से और हल्का सा गर्म कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए गर्म हो चुकी है अच्छे से। एक मिनट तक मैंने इसको ऐसे फ्राई कर ली हूँ। ये देखिए इसका थोड़ा कलर चेंज हो गया ना गोभी का। अब हम इसमें डालेंगे शेज़वान सॉस। ये हमारी घर की बनी हुई शेज़वान चटनी थी। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि शेज़वान चटनी घर में कैसे बनानी है। ये देखिए शेज़वान चटनी डालने के बाद में हम इसको एक मिनट तक पकाएंगे ताकि जो हमारी ये वेजिटेबल्स हैं और जो चटनी है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी जो चटनी का टेस्ट है ना वो वेजिटेबल्स में भी आ जाए। ये देखिए अच्छे से पक चुकी है, अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें कबाब ऐड कर देंगे, जो हमने जो कबाब बना के रखे थे ना वो, तो सारे कबाब को हम इसके अंदर डाल देना है। ये देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, इसको चलाएंगे ये इस तरीके से। ये देखिए हमको इसको दो से तीन मिनट तक पकाना है ताकि जो हमारे ये शेज़वान का जो टेस्ट है ना, चटनी का टेस्ट है, स्पाइसेस, वो सारे कबाब में ये पहुंच जाए और अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच टमाटो केचप, क्योंकि वो आ, मैंने जो चटनी डाली है शेज़वान चटनी वो घर की बनी हुई है और एकदम स्पाइसी है, तो मैंने थोड़ा सा मीठापन के लिए टमाटो केचप डाला है। तो जो कॉम्बिनेशन है ना इसका, तेज़ और मीठा, बहुत अच्छा होने वाला है ये। ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी हो चुका है ये।
कलर देखिए कितना अच्छा आया, एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं सारे वेजिटेबल्स और चटनी हमारी। तो हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, ये देख सकते हैं आप लोग। तो फ्रेंड्स ये रही हमारी प्लेट और ये रहा हमारा मटन क्रिस्पी कबाब, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है, खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है, एकदम यम्मी वाला। ये देख सकते हैं आप लोग, एकदम जूसी दिख रहा है ये, बाहर से इतना क्रिस्पी और अंदर से इतना सॉफ्ट, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यम्मी दिख रहा है। ये देखिए, बिल्कुल देख के ऐसा लग रहा है ना बस जल्दी से खा ले, बिल्कुल सब्र नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स मुझसे तो बिल्कुल सब्र नहीं हो रहा है, क्योंकि इतना अच्छा बना है ये, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है इसकी। मैं तो और ज़्यादा वेट नहीं कर सकती हूँ, मैं तो उसको फटाफट खाने वाली हूँ। तो आप लोग भी अपने घर में ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरे वीडियोस को देखते रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।